नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh में आप सभी का स्वागत है। युवा साथियों, जैसा कि देखने में आ रहा है कि UG_4th_Year के लिए बहुत सारे विद्यार्थी परेशान हैं। कई विश्वविद्यालय के यूजी थर्ड ईयर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। जीवाजी यूनिवर्सिटी का भी जो परीक्षा परिणाम है वो घोषित कर दिया गया है यूजी थर्ड ईयर का। ऐसे में विद्यार्थी अगली कक्षा में प्रवेश के लिए थोड़ा परेशान है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार इस वर्ष हम चौथे वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं। एनईपी के माध्यम से तीन एग्जाम कंप्लीट हो चुके हैं और इस वर्ष हम चौथे वर्ष में हैं। और जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार फोर्थ ईयर है यूजी के लिए, वो ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च के लिए पहले से तय किया गया है। तो इस विषय में आज मैं इस वीडियो पर चर्चा करने वाला हूं। अभी हायर एजुकेशन की ओर से कोई बहुत महत्वपूर्ण सूचना अभी नहीं आई है इस संबंध में। अभी सिलेबस पे काम चल रहा है और इसके लिए कौन सी नई गाइडलाइन हो उन पर भी काम चल रहा है। लेकिन विगत दो दिन पहले एक सर्कुलर जारी किया गया है हायर एजुकेशन की ओर से, तो उसके अनुसार क्या है मैं आज इस वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा। जो सामान्य जानकारी है UG_4th_Year के लिए, जो बच्चे यूजी_4th_Year में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी गई है, जो सीजीपीए की जो पॉइंट बताए गए हैं वो 7.5 आपका होना चाहिए, यानी जो आपकी ग्रेड पॉइंट है वो आपके 7.5 होने चाहिए, तभी आप ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च में जा सकेंगे। इसमें एक, अ, संशोधन किया गया जो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था UG_4th_Year के लिए, आपने देखा हो, इस वीडियो में मैंने काफ़ी जानकारी दी है। तो उसमें एक संशोधन ये किया गया है कि अब यदि कोई विद्यार्थी परंपरागत तरीके से जो हम पहले से पीजी करते आ रहे हैं दो वर्षीय पाठ्यक्रम में चार सेमेस्टर में, यदि उसमें प्रवेश लेना चाहते हैं तो उनके साथ जो मेजर सब्जेक्ट की बाध्यता है वो खत्म कर दी गई है। अब वो विद्यार्थी किसी भी सब्जेक्ट में पीजी कर सकता है। पहले मेजर सब्जेक्ट की बाध्यता उसमें दी गई थी, लेकिन अब वो उसको हटा लिया गया है। मेजर सब-, सब्जेक्ट की जो बाध्यता है वो UG_4th_Year के लिए ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च के लिए बनी रहेगी। यानी यदि आप ऑनर्स करना चाहते हैं या ऑनर्स विथ रिसर्च करना चाहते हैं तो उसमें आपको मिनिमम 7.5 ग्रेड पॉइंट तो लाना ही है सीजीपीए, साथ ही साथ आप उसी विषय में ऑनर्स कर पाएँगे जो आपका मेजर सब्जेक्ट रहा है। तो ये आपके लिए एक मुख्य बात इसमें है। साथ ही साथ जो विद्यार्थी UG_4th_Year करेंगे उसके बाद वो एक वर्षीय पीजी कोर्स करेंगे। UG_4th_Year कर से, करते समय आप जेआरएफ नेट एग्जाम को भी कर सकते हैं। यानी जिस वर्ष आप UG_4th_Year में होंगे उस वर्ष आप नेट के एग्जाम में बैठ सकते हैं। यानी एक वर्ष के इस कोर्स के साथ UG_4th_Year के साथ आप नेट में भी सीधे-सीधे बैठ सकते हैं। तो ये एक इसमें लाभ है। आगे हम और देखेंगे कि क्या-क्या इसमें विशेष बात है। आप स्क्रीन पर देखिए, जो हायर एजुकेशन से सूचना आई है अभी तक, उसमें क्या मुख्य बात है। स्नातक चतुर्थ वर्ष में प्रवेश प्रदान किए जाने के संबंध में दिशा निर्देश। स्नातक चतुर्थ वर्ष में प्रवेश नवीनीकरण के संबंध में जो निर्देश जारी हैं वे निम्नानुसार हैं। विद्यार्थी स्नातक चतुर्थ वर्ष हेतु एमपी ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से प्रवेश नवीनीकरण करा सकते हैं। स्नातक चतुर्थ वर्ष में दो विकल्प होंगे। स्नातक चतुर्थ वर्ष ऑनर्स सभी तृतीय वर्ष उत्तीर्ण विद्यार्थी एवं 120 क्रेडिट अर्जित विद्यार्थी इसको कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट इसमें है, स्नातक चतुर्थ वर्ष ऑनर्स विद रिसर्च में केवल 7.5 सीजीपीए से अधिक अंक अर्जित करने, करने वाले विद्यार्थी ही इसके लिए पात्र होंगे UG_4th_Year के लिए। विद्यार्थी केवल मेजर विषय में ही प्रवेश ले सकेंगे। स्नातक चतुर्थ वर्ष ऑनर्स, ऑनर्स विद रिसर्च में प्रवेश अध्ययनरत महाविद्यालय में ही किया जा सकेगा। या मैं थोड़ा सा आपको रोक के एक बात बताना चाहता हूँ, जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज है या, अ, प्राइवेट कॉलेज है, जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं उसी में आप ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च में एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि अधिकांश महाविद्यालय में पीजी क्लासेज नहीं है या रिसर्च सेंटर नहीं है। तो वैसी स्थिति में आप किसी एक महाविद्यालय को ही चुनेंगे, एक ही कॉलेज को चुनेंगे तो परेशानी होगी। इसलिए आप जिस कॉलेज में अभी पढ़ रहे हैं उसी में ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च का चयन पहले करेंगे। लेकिन यदि उसमें किसी कारण से वो सब्जेक्ट नहीं चल रहा है या उसमें पीजी क्लासेस संचालित नहीं हो रही हैं या वो रिसर्च सेंटर के रूप में स्थापित नहीं है विश्वविद्यालय के अनुसार, तो ऐसी स्थिति में आप दूसरे कॉलेज में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ भी अगर सीट खाली होंगी तभी आपको उसमें एडमिशन मिल पाएगा। फिर आप पूरे प्रदेश में कहीं भी ट्राई कर सकते हैं, पहले अपने ज़िले में ट्राई करेंगे, फिर पूरे प्रदेश में कहीं भी यदि आपको एडमिशन नहीं मिलता और आपको लेना ही है रिसर्च में एडमिशन तो। तो आगे देखिए ये नियम और क्या कहते हैं। स्नातक चतुर्थ वर्ष ऑनर्स ऑनर्स विथ रिसर्च का विकल्प महाविद्यालय में न मिलने की दशा में जिला अंतर्गत निकट के अन्य महाविद्यालय में प्रवेश ले सकेंगे। जिन विषयों में ज़िले के अंतर्गत महाविद्यालय में ऑनर्स विथ रिसर्च न होने की दशा में प्रदेश के अन्य महाविद्यालय में सीट रिक्त होने की दशा में भी प्रवेश लिया जा सकता है। विकल्प चयन करने के उपरांत विद्यार्थी को संबंधित महाविद्यालय में आवश्यक दस्तावेजों के साथ उपस्थित होना होगा। महाविद्यालयों द्वारा सत्यापन उपरांत प्रवेश शुल्क हेतु लिंक इनिशिएट की जाएगी। लिंक इनिशिएट होने पर विद्यार्थी निर्धारित समय सीमा में प्रवेश शुल्क जमा करेंगे। स्नातक तृतीय वर्ष का परीक्षा परिणाम घोषित न होने की स्थिति में प्रावधिक प्रवेश लिया जा सकता है। यानी यदि मान लो अभी कुछ विश्वविद्यालयों में स्नातक थर्ड ईयर यानी जो यूजी थर्ड ईयर है उसका रिज़ल्ट आउट नहीं हुआ है, तो आप प्रोविजनल एडमिशन इसमें ले सकते हैं। और प्रोविजनल एडमिशन के लिए जो आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उनमें आप जो फ़र्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की मार्कशीट है वो, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है वो, ये आप लेके वहाँ पहुँचेंगे और उसके आधार पर आपका प्रोविजनल एडमिशन हो जाएगा। ये सब ऑनलाइन होना है। आप एमपी ऑनलाइन पर जाएँगे और वहाँ आपको इस प्रवेश की जो एडमिशन की फॉर्मेलिटी है इसको कंप्लीट करना है। साथ ही साथ जो प्रमोशन वाले विद्यार्थियों के लिए मैंने पिछले वीडियो में किस प्रकार से प्रमोशन करना है फ़र्स्ट ईयर वाले सेकंड ईयर के लिए और सेकंड ईयर वाले थर्ड ईयर के लिए, क्योंकि अभी इनके रिजल्ट्स आए नहीं हैं, अभी एग्जाम चल रहे हैं और एक दो दिन में एग्जाम संपन्न होने वाले हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, लेकिन प्रवेश की प्रोसेस जो है वो पूरी करनी है उस प्रक्रिया को, तो उसके लिए आपको प्रमोशन फीस सबमिट करनी होगी, वो भी ऑनलाइन फीस सबमिट करनी है। बहुत सारे विद्यार्थियों का ये कहना है कि हम ऑनलाइन जाते हैं तो वो लिंक ओपन नहीं हो रही है। आपको सबसे पहले अपने महाविद्यालय में जाना है और वहाँ जाके आपको अपनी लिंक ओपन कराना है। सेकेंड ईयर की मार्कशीट या फर्स्ट ईयर की मार्कशीट लेके जाएँ तो फर्स्ट ईयर वाले जो विद्यार्थी सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं वो फर्स्ट ईयर की, और जो थर्ड ईयर में लेना चाहते हैं वो सेकेंड ईयर की मार्कशीट लेके जाएँ और वहाँ जाके आप अपनी लिंक ओपन कराएँ और उसके बाद एमपी ऑनलाइन में जाके पाँच सौ रुपये से अपना जो प्रमोशन फीस है उसे सबमिट करें। इससे आपको नेक्स्ट जो क्लास है उसमें एडमिशन की पात्रता होगी। तो इस काम को भी जल्दी कर लें, क्योंकि ये भी एक निर्धारित समय में करना है। अभी इसकी जो डेट है वो 31 जुलाई दी गई है कि 31 जुलाई तक आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लें। तो जिन विद्यार्थियों की समस्या है कि लिंक ओपन नहीं हो रही है, वो अपने महाविद्यालय में जाके कंप्यूटर सेक्शन में अपनी लिंक को सबसे पहले ओपन कराएँ। तो फोर्थ ईयर के लिए खास तौर पर आज हम जो चर्चा कर रहे हैं, और इसमें एक बात और जोड़ देते हैं, जो पीजी क्लासेज में एडमिशन लेने वाले हैं, जो बच्चे सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम दे चुके हैं, अभी उनका रिजल्ट नहीं आया है, तो वो थर्ड सेमेस्टर में भी ऐसे ही प्रमोशन करा सकते हैं। उसके लिए आपको ग्रेजुएशन की मार्कशीट ले जानी है और फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर की मार्कशीट ले जानी है, और उसको ले जाके आप अपना प्रमोशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं लिंक ओपन कराने के बाद। चूँकि एनईपी तीन साल पहले लागू हुआ है, ये पहली बार हम UG_4th_Year में जा रहे हैं, तो ऐसे में स्वाभाविक है कि उसकी बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं हो पाई है और उस पर लगातार काम चल रहा है, सिलेबस पर भी काम चल रहा है। कोशिश ये है कि अगस्त माह से आपके UG_4th_Year के क्लासेस संचालित होने लगें, आपकी क्लासेस शुरू हो जाएं, क्योंकि UG_4th_Year में आपको ऑनर्स की पढ़ाई करनी है और ऑनर्स विथ रिसर्च की पढ़ाई करनी है। मैंने पिछले वीडियो में वो सारी जानकारी दी है कि आप अगर ऑनर्स पढ़ना चाहते हैं तो उसमें अकेले ऑनर्स भी पढ़ सकते हैं और ऑनर्स रिसर्च के साथ अकेला रिसर्च पढ़ना चाहते हैं तो अकेला रिसर्च भी पढ़ सकते हैं, और दोनों पढ़ना चाहते हैं तो दोनों भी पढ़ सकते हैं। इस प्रकार से उसको कोर्स को डिजाइन किया जा रहा है। तो आप इस वीडियो को देख के कुछ पुरानी जो बातें मैं उनको रिपीट नहीं करना चाहता, वो इस, इस वीडियो को देख के आप कंप्लीट कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि थोड़ा सा आप इंतजार करें, एमपी ऑनलाइन में जाके अपने लिए लिंक जैसे ही ओपन हो तो आप फोर्थ ईयर में अपना एडमिशन कराएं। जिन बच्चों के रिजल्ट नहीं आए वो प्रोविजनल एडमिशन लें, जिनके रिजल्ट्स आ चुके हैं और वो 7.5 ग्रेड पॉइंट ला चुके हैं सीजीपीए, तो आप उसके लिए ऑनर्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। यदि आपके 7.5 ग्रेड पॉइंट नहीं है तो आप ऑनर्स और ऑनर्स विथ रिसर्च के लिए एंटाइटल नहीं है और आपको फिर सामान्य पीजी करना होगा, जो पहले से चली आ रही है परंपरागत, जो एमए हम करते हैं या एमकॉम करते हैं या एमएससी करते हैं, तो उसमें आप प्रवेश ले सकते हैं और उसके लिए विषय की बाध्यता नहीं है, आप जिस विषय में चाहें उसमें प्रवेश ले सकते हैं। तो आज इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई नई अपडेट आती है UG_4th_Year के लिए तो फिर हम एक वीडियो के माध्यम से आपके साथ चर्चा करेंगे Itihas vimarsh में। आप अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जानकारी मिल सके। बहुत सारे विद्यार्थी परेशान हैं UG_4th_Year को लेके, तो उनके साथ इस वीडियो को शेयर करें जिससे उनकी कुछ मदद हो सके। Itihas vimarsh पर इसी प्रकार के कई सारे नवाचार और शैक्षिक चर्चाओं को लेकर हम समय-समय पे आते रहते हैं। आप इसकी प्लेलिस्ट में जाके उन सारी शैक्षिक चर्चाओं को देख सकते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति से संबंधित लगभग 100 वीडियो इसमें हैं, आप अलग-अलग सब उस पर देख सकते हैं। साथ ही साथ जो फील्ड प्रोजेक्ट है, वोकेशनल कोर्सेज हैं या इंटर्नशिप इत्यादि है, उसके बारे में भी इस पर काफ़ी जानकारी है, आप उसको देख के, वीडियो देख के उसको पूरा कर सकते हैं।
एनएसएस के बारे में भी इस प्लेटफॉर्म से हम काफ़ी चर्चा करते हैं। तो आप एनएसएस में आगे बढ़ना चाहते हैं या कुछ लाभ लेना चाहते हैं तो वो भी यहाँ उपलब्ध है। तो प्लेलिस्ट में जाके आप अपने संबंधित वीडियोज़ को देख के अपनी जानकारी को अपडेट कर सकते हैं। Itihas vimarsh से यदि आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर जाएं और ऑल के ऑप्शन पर जाएं, जिससे इस चैनल के माध्यम से समय समय पर मैं जो भी अपडेट लेके आता हूं वो सबसे पहले आपको मिलें। तो आप इससे जुड़ें, अपने मित्रों को इससे जोड़ें, इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक अवश्य करें। अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ आपके साथ फिर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।